साल था उन्नीस सौ पचानवे, मिथुन चक्रवर्ती अभिनीत एक मूवी आई थी, नाम था रावण राज। इस मूवी में एक डायलॉग था कि हो रहा है फैसला अच्छे बुरे का, फिर आज जल रही है फिर से लंका, मिट रहा है रावण राज। रावण राज तो लंका में अब नहीं है, लेकिन इतना जरूर है कि लंका फिर धू धू कर जल रही है और राष्ट्रपति गोटाबाया राजपक्षे का राज मिट रहा है। नमस्कार दोस्तों, Rang De Basanti देखना शुरू कर चुके हैं आप। मैं हूं rajeev choudhary. हम सबने लंका को जलते सबसे पहले रामायण सीरियल में देखा था। इसके बाद लंका अब फिर जल रही है। पहले रावण की एक गलती से जली थी और अब की बार लंका की सरकारों की गलती से, यानी आर्थिक संकट से जूझ रहे Sri Lanka में प्रदर्शनकारियों ने सत्ताधारी पार्टी के पंद्रह से अधिक सदस्यों के घरों और दफ्तरों को आग के हवाले कर दिया, जिसमें राष्ट्रपति गोटाबाया राजपक्षे का घर भी शामिल है। इस दौरान हुई गोलाबारी में एक मौजूदा सांसद सहित कुल पांच लोगों की जान चली गई। इस बीच Sri Lanka के प्रधानमंत्री महिंद्रा राजपक्षे ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया है। इस सब के पीछे वैसे तो कई कारण गिनाए जा रहे हैं, लेकिन आप असली कारण समझिए या फिर गौर से इस चेहरे को देखिए। ये वो चेहरा है जो किसी पर अपना हाथ रख दे तो उसे कंगाल बना देता है, क्योंकि जिनपिंग का कर्ज और उस देश की कंगाली दिन दूनी रात चौगुनी तरक्की करती है। यकीन ना हो तो PAKISTAN की हालत देख लीजिए। अब Sri Lanka भी उसी कंगाली की राह पर आगे बढ़ रहा है। PAKISTAN और Sri Lanka ही नहीं, कुछ दिन बाद विश्व के अनेकों गरीब देश जिनपिंग के फेंके इस कर्ज जाल से जलते पाए जाएंगे। ऐसे में कई लोगों के जेहन में एक सवाल उठ रहा होगा कि china तो पैसे देता है, फिर ये देश कंगाल क्यों हो जाते हैं? आखिर ऐसा क्या है कि कर्ज देने वाला अमीर हो रहा है और कर्ज लेने वाले गरीब? तो इसे बिल्कुल साधारण तरीके से आप ऐसे समझे जैसे एक घर है, उस घर में छः सात सदस्य है, एक बुजुर्ग है जो बीमार है, इसकी दवा के लाले पड़े हुए हैं। दूसरा एक बच्चा है जिसका गरीबी के कारण स्कूल में एडमिशन नहीं हो पा रहा है। तीसरी एक युवा लड़की है जिसकी गरीबी की वजह से शादी नहीं हो पा रही है। एक युवा है, उसके पास रोजगार नहीं है। इन सबको लेकर घर का मुखिया परेशान है। तभी अचानक एक साहूकार आकर उसके घर की लोकेशन देखे और उस घर को सीधा खरीदने के बजाय पैंतरा आजमाते हुए घर के मुखिया को कर्ज देकर उस घर में एक दो एसी और एक छप्पन इंच की एलसीडी लगा दे। भले ही घर में बुजुर्ग के लिए दवा ना हो, बच्चों के लिए स्कूल ना हो, युवा के लिए रोजगार ना हो, लेकिन ये एसी और एलसीडी देखकर एक बार की पड़ोसी तो जरूर जलेगा कि यार ये तो विकास कर रहा है। लेकिन जब साहूकार को वो कर्ज ब्याज समेत लौटाना पड़ेगा तो उस घर के मालिक को या तो घर बेचना पड़ेगा या फिर घर के सदस्य मुखिया को मिलकर कूट देंगे।
बस Sri Lanka में आज जो हालात पैदा हो रहे हैं, आप इस उदाहरण से समझ सकते हैं। या फिर अमेरिका के दूसरे राष्ट्रपति जॉन एडम्स का एक प्रसिद्ध कथन भी याद करो, जिसमें उन्होंने कहा था कि राष्ट्रों को गुलाम बनाने के दो ही तरीके हैं, पहला तलवार से और दूसरा उन्हें कर्ज के जाल में फंसाकर। साल 2013 चीन के राष्ट्रपति शी जिनपिंग ने भी अमेरिका के दूसरे राष्ट्रपति जॉन एडम्स का एक कथन पढ़ा और बेल्ट एंड रोड परियोजना बीआरआई की घोषणा कर दी। शी जिनपिंग ने इस परियोजना को आधुनिक युग का सिल्क रोड बताते हुए दावा किया था कि यह वैश्विक संपर्क, विकास और सद्भाव का मार्ग प्रशस्त करेगी। इससे जुड़कर गरीब देश रातों रात अमीर हो जाएंगे। ये सुनकर दुनिया के अनेकों विकासशील देश अमीर और विकसित होने के लिए लाइन लगाकर china के सामने खड़े हो गए। अगर सबसे पहले एशिया की बात करें तो भारत को छोड़कर china के इस सफ़ेद हाथी को हमारे लगभग सभी अड़ोसी पड़ोसी देश खरीदने दौड़ पड़े। जब ये देश कर्ज मांगने पहुंचे तो china ने सभी कर्जों में गोपनीयता और संप्रभु गारंटी की शर्त थोपनी शुरू कर दी। यानी जैसे मकान के कागज ले आओ, लोन ले जाओ, उसी तरह जैसे बैंक जमीन या होम लोन देता है। आज नौ साल बाद सैकड़ों अरब डॉलर के निवेश के बावजूद इस परियोजना के सबसे उत्साही पैरोकार भी इसके फायदे बता पाने या इन परियोजनाओं के लिए कर्ज की शर्त बता पाने में असमर्थ है। संपर्क या कनेक्टिविटी योजनाओं के नाम पर सफेद हाथी बने इनके बंदरगाह बर्बादी के राजमार्ग बन चुके हैं। बने भी क्यों ना, कोई अमीर कर्ज देकर गरीब की झोपड़ी के बाहर हेलीपैड बना दे तो वो गरीब हेलीपैड की किस्त चुकाएगा या अपने लिए हेलीकॉप्टर उड़ाएगा। इसमें एक और बात समझ लेनी चाहिए कि ये देश china से कर्ज लेने की लाइन में क्यों लगे थे। दरअसल विश्व बैंक और अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष जब किसी देश को कर्ज देते हैं तो मानवाधिकार और पारदर्शिता जैसी तमाम शर्तें रखते हैं, जिससे भ्रष्ट व तानाशाही सरकारों को दिक्कत होती थी। अब जहां जहां ऐसी सरकारें थी उन देशों को चीनी प्रस्ताव आकर्षक लगे, क्योंकि चीन को अपने मुनाफे के अलावा किसी अन्य चीज से मतलब नहीं था। एजेंडा सीधा था, कागज लाओ लोन ले जाओ। नतीजा आज शोध रिपोर्ट बताती है कि बेल्ट एंड रोड परियोजना के तहत कम से कम तीन सौ पिचासी अरब डॉलर का छिपा हुआ कर्ज है, जिसके बारे में दुनिया को पता ही नहीं। जॉन हॉपकिंस विश्वविद्यालय के china अफ्रीका इनिशिएटिव ने पाया कि जाम्बिया में सरकार बदलने के बाद जब नई सरकार बनी तो पता चला कि चीनी कर्ज वास्तव में उससे दुगना अधिक है जितना पहली सरकार बता रही थी। इसमें जाम्बिया की पहली सरकार की गलती नहीं थी। दरअसल चीन की शर्तें बहुत ही कड़ी और सिर्फ अपने फायदे की थी और मजबूरी है कि कर्जदार देश इनकी शर्तें सार्वजनिक नहीं कर सकते थे। अब यहाँ एक और बात समझने की है कि जैसे जापान है, वो विकासशील देशों को सिर्फ आधा प्रतिशत ब्याज पर कर्ज देता है। पश्चिमी संस्थान जहाँ ऋण चुकाने के लिए 28 साल का समय देते हैं तो चीन सिर्फ 10 साल देता है। इसमें भी यदि भुगतान में कोई अड़चन आई तो चीन उस देश की संपत्ति पर कब्जा कर लेता है। साथ ही प्रत्येक कर्जदार को एक विदेशी खाता रखना होता है जिसमें एक न्यूनतम रकम रखनी होती है।
अगर कर्ज चुकाने में कोई अड़चन आई तो किसी न्यायिक प्रक्रिया में उलझे बिना चीनी बैंक या कंपनी उस खाते से यह रकम निकाल सकती है। कोई पूछताछ नहीं, कोई शर्त नहीं, पारदर्शिता की कोई मांग नहीं। चीनी नीति आज कितनी सफल है, इसका अंदाजा आपको हो गया होगा। दूसरा, इससे पता चलता है कि दुनिया के 42 देश ऐसे हैं जिन पर चीनी कर्ज उनकी जीडीपी के 10 प्रतिशत से ज़्यादा है। जिबूती, लाओस, जाम्बिया और किर्गिस्तान पर चीनी कर्ज उनकी जीडीपी के 20 प्रतिशत से अधिक ज़्यादा है। पिछले 18 साल में चीन ने एक सौ पैंसठ देशों में 13,000 परियोजनाओं के लिए 843 अरब डॉलर के कर्ज बांटे हैं। इसमें PAKISTAN को देखे, जो अभी तक ये कहता था कि उसकी और china की दोस्ती सागर से गहरी और हिमालय से ऊंची है, अब वहाँ भी हालात खराब हो चुके हैं। चीन PAKISTAN आर्थिक गलियारा की शुरुआत अनुमानित बजट ये छियालीस अरब डॉलर का था, जो अब बढ़कर नब्बे अरब डॉलर का हो चुका है। अनुमान है कि साल 2024 तक PAKISTAN को इन परियोजनाओं के लिए 100 अरब डॉलर से ज़्यादा का भुगतान करना पड़ेगा। 2015 में सी पैक पर मोहर के बाद इन परियोजनाओं की बदौलत PAKISTAN की प्रति व्यक्ति आय एक हज़ार चार सौ चौरासी डॉलर से घटकर एक हज़ार एक सौ चौरानवे डॉलर हो गई है, यानी वह दिवालिया होने की कगार पर है। सागर से गहरी मित्रता होने के बावजूद भी PAKISTAN को कर्ज के चलते अपने दो द्वीपों से कब्जा छोड़ना पड़ा है और खाद्यान्नों के ठेके औने पौने दामों पर चीनी कंपनियों को देने पड़ रहे हैं। PAKISTAN ने ही चीन के कर्ज माफ करने के बदले में तजाकिस्तान की पामीर पहाड़ियों में रणनीतिक रूप से अहम एक हज़ार एक सौ अट्ठावन वर्ग किलोमीटर पर चीन ने कब्जा कर लिया है। इसके बाद Sri Lanka का हम्बनटोटा बंदरगाह और उसके आसपास की 6000 हेक्टेयर भूमि पर चीन का कब्जा हो चुका है। अब इसका ताज़ा शिकार लाओस है। लाओस के कर्ज भुगतान में विफल होने के बाद चीनी कंपनी ने इसके राष्ट्रीय बिजली ग्रिड को कब्जे में कर लिया है, यानी वहां बिजली अब china के इशारे से आएगी। इसके अलावा बगला शिकार जिबूती हो सकता है, जहां पांच साल पहले उसका कर्ज जो जीडीपी के 50 प्रतिशत के बराबर था, अब बढ़कर 80 प्रतिशत तक हो चला है। हालात ये हो चुकी है कि अभी तक कर्ज के लिए लाइन में लगे देशों में या तो china के लोगों पर हमले शुरू हो गए हैं या उन देशों की अदालतें अब china की योजनाओं को रद्द कर रही है। पाकिस्तानी नहीं, तमाम अफ्रीकी देशों की जनता भी चीन के विरोध में खड़ी हो रही है। नाइजीरिया, तंजानिया, केन्या, कैमरून जैसे देशों में जनता चीनी कर्ज से बचने वाली परियोजनाओं में जवाबदेही, पारदर्शिता और भ्रष्टाचार के आरोपों की जांच की मांग कर रही है। नतीजा, मलेशिया ने चीन के सबसे दो बड़ी परियोजनाओं को रद्द कर दिया है। केन्या में अदालत ने दो अरब डॉलर की लागत से प्रस्तावित बिजली संयंत्र परियोजना को रद्द कर दिया है। यहाँ तक कि 2019 में PAKISTAN ने भी दो अरब डॉलर की लागत से प्रस्तावित कोयला संयंत्र परियोजना को रद्द कर दिया। सिएरा लियोन ने 400 मिलियन डॉलर की लागत से प्रस्तावित हवाई अड्डे की योजना रद्द कर दी। बांग्लादेश ने दो अरब डॉलर की लागत से बनने वाली एक राजमार्ग परियोजना सहित एक डीप सी पोर्ट परियोजना को रद्द कर दिया, बल्कि वहां के लोगों ने तो फिरोजपुर में china के कर्मचारियों पर हमले भी शुरू कर दिए हैं। जैसे पिछले महीने PAKISTAN के कराची में एक आत्मघाती हमले में कई चाइनीज मारे गए थे। अब स्पष्ट है कि बर्बादी की सड़कों के दिन लग चुके हैं। किसी Sri Lanka में गोटबाया राजपक्षे का राज मिट रहा है तो अन्य देशों की जनता भी शी जिनपिंग के कर्ज जाल से बचने के लिए अपनी अपनी सरकारों पर दबाव बना रही है। अब देखना दिलचस्प होगा कि china के कर्जे से जल रही लंका के बाद अब अगला नंबर नेपाल का पहले आएगा या बांग्लादेश या फिर PAKISTAN का।